हर ecommerce website का एक प्राइवेसी एंड लीगल की एक अलग ही ब्लॉक होता है, जिसमें आप अपनी प्राइवेसीज और अपनी पॉलिसीज़ के रिगार्डिंग आप उसमें डिक्लेरेशन करवाते हो। तो आज मैं बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने प्राइवेसी एंड पॉलिसीज़ को मैनेज कर सकते हैं Shopify की ecommerce website के अंदर। तो hello guys, once again welcome back to WsCube Tech YouTube channel. I am Pranjal Mathur. तो चलिए अपन डायरेक्ट अपने स्टोर पे चलते हैं। तो गाइज मैं आ गया हूं अपने स्टोर पर जिसका नाम है W S cube dot my Shopify dot com. अब मैं चलता हूं अपनी सेटिंग्स पर और सेटिंग्स के लेफ्ट टैब के अंदर आपको यहाँ पर मिलेगा एक पॉलिसीज़ का टैब। तो इस टैब के अंदर आपको जनरेट कर सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग अपनी प्राइवेसी पॉलिसीज़ लिख सकते हो। तो चलिए आप यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर है सबसे पहले रिफंड पॉलिसी, यानी कि अगर आपको कोई प्रोडक्ट आप यूज़र रिफंड करवाता है तो वो कितने डेज़ के अंदर रिफंड होना चाहिए, या फिर उसके अंदर अगर कोई प्रोडक्ट ब्रोकन होता है या फिर कोई चीज़ मिसिंग होती है तो आप क्या प-, अ, प्र-, अपनी पॉलिसीज़ रखोगे अपनी स्टोर की। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक एडिटर आया हुआ है आपके पास में, जिसमें आप अपने अकॉर्डिंग अपनी पॉलिसी सेटअप कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, आप अपने टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं अपना कंटेंट लिख देता हूँ फॉर एक छोटा सा, जैसे कि डब्ल्यू एस क्यूब। अब मैं चाहता हूँ कि इसको मैं बोल्ड करूँ, तो मैं क्या करूँगा, इसको सेलेक्ट करूँगा एंड then इसको मैं करूँगा बोल्ड। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये हो चुका है बोल्ड। वैसे ही अगर मेरे को इसको इटैलिक करना होगा तो मैं इसको क्लिक करूँगा तो इटैलिक यानी कि थोड़ा सा टिल्ट हो जाएगा। You for underline, तो इसको मैं सेलेक्ट करूँगा और यू पे प्रेस करूँगा तो मेरे को एक यहाँ पर एक अंडरलाइन मिल जाएगी। वैसे ही आपको अदर्स फीचर्स भी यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगे। अगर मेरे को अपने उसका कंटेंट का कलर चेंज करना है तो मैं क्या करूँगा, इसको क्लिक करूँगा कलर और मैं अपने अकॉर्डिंग इसका कलर सेट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल इसको सेलेक्ट करा एंड then इसको मैं अपना कलर अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकता हूँ। तो ये है कि आप किस तरीके से अपन अपने कंटेंट को अपने इस एडिटर के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि इसका अलाइनमेंट क्या रखना है, लेफ्ट में रखना है, सेंटर में रखना है, राइट में रखना है। अब आता है अपना कि कोई अपन को कोई इमेज इंसर्ट करनी है तो अब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा इंसर्ट पर। अब यहाँ पर आता है कि अपलोडेड इमेज, क्योंकि इसने अपने पहले से कोई अपने इस स्टोर के अंदर कोई इमेजेस रख रखी है या नहीं रख रखी, कोई प्रोडक्ट की इमेज अपलोड करनी है, कहीं इसके यूआरएल से आपको कोई इमेज अपलोड करवानी है तो आप यहाँ पर उसका यूआरएल डाल सकते हो। अगर आपको कोई टेबल इंसर्ट करवानी है तो आपको जस्ट इंसर्ट टेबल पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक टेबल इंसर्ट हो चुकी है। उसके बाद में इंसर्ट रो अबव, तो यहाँ पर एक रो बन चुकी है। तो आप इस तरीके से अपनी टेबल भी इंसर्ट करा सकते हो। अगर आपको कोई बुलेट पॉइंट्स के अंदर लिस्टिंग करनी है तो आप इसको लिस्टिंग पे क्लिक कर सकते हो। इसके अंदर यहाँ पर ये कोई ने-, नेम से नहीं आएगा, ये अनलिस्टेड आएगी। अब अगर आप चाहते हो कि आप न्यूमेरिकल वैल्यूज़ में डालो तो आप यहाँ पर one two and so on ये सारी चीज़ें आप इसके अंदर एडजस्ट करा सकते हो। अब आता है कि आप इंडेंटेशन किस हिसाब से करना चाहते हो। यहाँ पर आप इंडेंट कर सकते हो, आप आउटेंट कर सकते हो, जिस हिसाब से भी आप इसको एडजस्ट कराना चाहते हो।
अब आता है कि अगर मेरा कुछ भी कंटेंट लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है WsCube Tech, अब मैं इन सारी चीज़ों को हटाना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, इस क्लियर फॉर्मेटिंग पर क्लिक करूँगा। यानी कि जैसे कि मैंने इस इन सारी चीज़ों को बोल्ड कर दिया, इटैलिक कर दिया, अब मैं चाहता हूँ इन सारी चीज़ों को मैं हटा दूँ। तो एक ऑप्शन रहता है कि मैं इसको वन बाय वन एक एक क्लिक करके हटाऊँ। तो इससे अच्छा ये है कि मैं अगर इन सबको मेरे पास बोल्ड और इटैलिक हुआ हुआ है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा क्लियर फॉर्मेटिंग। तो क्लियर फॉर्मेटिंग से क्या होगा, जो भी चीज़ इसके अंदर इंक्लूड हुई थी वो सारी चीज़ें हट गई। ये तो हो गया कि आप इसको मैनुअली सेटअप करवाओगे, यानी कि आप इसका कंटेंट आप खुद जनरेट करोगे एंड खुद इसके अंदर आप अपना कंटेंट लिखोगे। और एक ऑप्शन होता है कि आप अपना खुद इसका Shopify का टेम्पलेट आप यूज़ कर सकते हो। जस्ट मेरे को यहाँ पर क्लिक करना है रिप्लेस विद टेम्पलेट। तो रिप्लेस विद टेम्पलेट में क्या होगा कि जो भी चीज़ मेरे पास Shopify ने पहले क्रिएट करके रखी हुई है वो मैं यहाँ पर मेरे पास ये टेम्पलेट बना हुआ मेरे को मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो इसके अंदर इसने डैमेज एंड इश्यूज के बारे में भी लिखा हुआ है कि अगर कोई चीज़ डैमेज है तो वो उसमें रिप्लेस होगी या नहीं होगी, इसको आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो। अगर यहाँ पर लिखा हुआ है कि नॉन रिटर्नेबल आइटम्स कौन-कौन से हो सकते हैं, एक्सचेंज होगा तो किस हिसाब से आप इसको हैंडल करोगे, रिफंड्स के रिगार्डिंग आप किस तरीके से इसको कस्टमाइज कर सकते हो, आप इसको खुद एडजस्ट कर सकते हो। तो ये तो हो गया मेरा रिफंड एंड पॉलिसी वाला पेज। अब आता है मेरा कि प्राइवेसी एंड पॉलिसीज क्या रहनी चाहिए। सेम चीज़ सेम एडिटर है जो आप ऊपर यूज़ करना चाहते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो फॉर्मेटिंग भी है कि आप हेडिंग देना चाहते हो किस हिसाब से। सबसे छोटी हेडिंग जो है वो मेरी एच सिक्स है और सबसे बड़ी हेडिंग मेरी एच वन है। उसके बाद में आता है मैं पैराग्राफ फॉर्मेट में लिखना चाहता हूँ या मैं बैक कोट्स के अंदर लिखना चाहता हूँ। सेम चीज़ यहाँ पर रिप्लेस विद टेम्पलेट्स पर भी है। मैं इस रिप्लेस विद टेम्पलेट्स पर क्लिक करूँगा तो मेरे को ये एक टेम्पलेट बनाया जाएगा कि अपन कौन सी उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हैं, जैसे कि उसका यूज़र नेम हुआ, उसकी ईमेल आईडी हुई, उसका first name and last name gather कर रहे हैं। अपन उसका जो पासवर्ड है वो गैदर नहीं कर रहे हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो example of personal information collected, यानी कि वर्जन ऑफ वेब ब्राउजर अपन उसका कलेक्ट कर रहे हैं, आईपी एड्रेस कलेक्ट कर रहे हैं। अगर आप इनमें से कोई सी चीज़ कलेक्ट नहीं कर रहे हो तो आप यहाँ पर जाकर प्लीज़ उसको रिमूव करना, अदरवाइज ये चीज़ एक इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। अब अपन चलते हैं टर्म्स एंड टर्म्स ऑफ सर्विसेज पर। टर्म्स ऑफ सर्विसेज में आप इसका ओवरव्यू प्रोवाइड करोगे। रिप्लेस विद टेम्पलेट्स में मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका ओवरव्यू मेरे को मिल रहा है कि ये जो वेबसाइट है ये किसको बिलोंग करती है। उसके बाद मैं refers to W S cube and so on, अगर आप चाहो तो इसको एक बार रीड आउट कर सकते हो। अब आता है शिपिंग पॉलिसी। हर स्टोर एक स्मॉल बिजनेस और एक ग्रोइंग बिजनेस पर डिपेंड होती है उसकी शिपिंग पॉलिसी। तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग इसकी शिपिंग पॉलिसीज कस्टमाइज करा सकते हो। एंड देन जब आप इन सबको फिल आउट कर लोगे अपनी टर्म्स ऑफ सर्विसेज को, प्राइवेसी पॉलिसीज को एंड रिफंड पॉलिसीज को, देन आपको क्लिक करना है सेव। तो इस सेव पर क्लिक, क्लिक करने से आपकी जितनी भी पॉलिसीज हैं, आपकी जितनी भी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, वो यहाँ पर सेव हो जाएगी और इसको आगे वाले सेशंस में अपन अपने पेज के अंदर इंक्लूड कराएंगे। सो गाइज ये थी अपनी प्राइवेसीज एंड पॉलिसीज जिसके अंदर अपन ने टर्म्स ऑफ सर्विसेज, शिपिंग के रिगार्डिंग बात करी, शिपिंग की पॉलिसीज के रिगार्डिंग बात करी, अपन ने उसकी रिफंड पॉलिसीज के बारे में बात करी। So guys thank you watching this video and don't forget to hit the subscribe button. Thank you guys.